हे गाइस, दोस्तों आप में से बहुत सारे हमारे व्यूअर्स अक्सर ये कमेंट करते हैं कि सर जी कोई ऐसा ट्यूटोरियल लाइए जिसमें कि from the scratch WordPress website कैसे बनाते हैं, एक ब्लॉग कैसे बनाते हैं वर्डप्रेस के ऊपर, आप स्टेप बाय स्टेप बिना स्किप किए हुए बताइए। तो मैं ये वीडियो ट्यूटोरियल जो ला रहा हूँ ना, भले ही ये लंबा है लेकिन लाइव सब कुछ इसमें लाइव होगा और मैं रजिस्टर करूँगा फ्रॉम डोमेन से लेके होस्टिंग बाय करूंगा, साथ में इंस्टॉल करूंगा SSL, कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं, कैसे सेटअप करते हैं वर्डप्रेस, वो सारी चीज़, थीम कैसे उस पर डालते हैं, कैसे उसे कस्टमाइज करते हैं, हेडर फुटर पोस्ट कैसे लिखते हैं, एडसेंस कोड्स कैसे लगाते हैं, कैसे अप्रूवल होता है, ये सारा चीज़ इस लंबे वीडियो में कवर कर रहा हूँ। दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप, मैं दावा करता हूँ कि पूरे इंटरनेट पे आपको कोई दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप वर्डप्रेस पे ब्लॉग या वेबसाइट बना के अर्निंग करने की सोच रहे हैं 2024 के अंदर। ये लेटेस्ट वीडियो होगा दोस्तों। आइए शुरुआत करते हैं। सो गाइस, स्टेप वन, सबसे पहले आपको एक wordpress blog या वेबसाइट बनाने के लिए एक hosting plan और एक डोमेन रजिस्टर करना होगा। आपकी मर्जी, आप चाहे जहां से ले लें, लेकिन आप फ्री के चक्कर में मत पड़िएगा, फ्री होस्टिंग के चक्कर में मत पड़िएगा, सबसे पहला चीज़। दूसरा चीज़, बहुत से लोग ब्लॉगर से शुरुआत करने की कोशिश करते हैं कि वहाँ से सीखेंगे। ब्लॉगर ठीक है, लेकिन उसमें दिक्कत ये होती है कि SEO यानी search engine point of view से वो थोड़ा ऑप्टिमाइज़ उतने अच्छे से नहीं हो पाता है, क्योंकि ऑप्शन बहुत कम होते हैं। जबकि वर्डप्रेस में बहुत सारे plugins हैं SEO के लिए, बहुत सारे ऑप्शन हैं जो कि पोस्ट को जल्दी रैंक आता है। तो ट्रैफिक जल्दी आए, ज़्यादा आए तो ज़्यादा बेहतर है, आपके वेबसाइट या ब्लॉग का सक्सेस ज़्यादा होगा, पैसे ज़्यादा कमाएंगे। और आपको एक फैक्ट बात बता दूं कि पूरे विश्व में जितने भी पॉपुलर ब्लॉगिंग वेबसाइट्स हैं ज़्यादातर उसमें वर्डप्रेस पे होस्टेड हैं। plugins बहुत होते हैं, जो आपको फंक्शनैलिटी क्रिएट करना है विदिन एक प्लगइन के इंस्टॉल पे होता है, बढ़िया बढ़िया थीम्स मिलते हैं, प्रोफेशनल लुक मिलता है, इसलिए वर्डप्रेस प्रेफर कीजिएगा, मेरा कहना मैं जरूर मानिए। और जब वर्डप्रेस से शुरुआत करते हैं तो आपको सबसे पहला चीज़ आता है एक hosting plan लेना। Hosting plan और डोमेन चाहिए होता है, रजिस्टर करना होता है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि डोमेन और होस्टिंग दोनों एक ही रजिस्ट्रार से लिए, एक ही कंपनी से लिए ज़्यादा बेहतर होता है, क्योंकि आपको डीएनएस सेटिंग वगैरह या फिर नेम सर्वर चेंज करना पड़ता है, थोड़ा एडिशनल सेटिंग हो जाता है। इसलिए शुरुआत कर रहे हैं तो एक ही प्रोवाइडर से आप डोमेन भी बाई कीजिए और होस्टिंग भी, ताकि ये अटैचमेंट का झंझट आपको नहीं रहे। ठीक है, आगे बताएंगे क्या क्या आपको प्रिकॉशंस लेने हैं। अब यहाँ पे अगर बात करें होस्टिंग की तो आप कहीं से भी ले सकते हैं, आपकी मर्जी, पूरे फ्रीडम है आपको। लेकिन मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा कि आप hostinger पे जाएं। hostinger इसलिए क्योंकि काफ़ी सस्ते में बढ़िया है। सो गाइज, मैं यहाँ पे hostinger का सहारा ले रहा हूँ आपको सिखाने के लिए स्टेप बाय स्टेप। तो डिस्क्रिप्शन मैंने और पिन कमेंट में एक लिंक दिया, उस पर क्लिक करके आएंगे तो आप इस ऑफर वाले वेब पेज पे पहुँच जाएंगे। और यहाँ पे आप वर्डप्रेस पे क्लिक कीजिएगा। रीज़न ये है कि आपको वर्डप्रेस का प्लान चाहिए तो वर्डप्रेस होस्टिंग बेहतर है wordpress website होस्ट करने के लिए। क्लेम डील पे क्लिक कीजिएगा, आपको यहाँ पे तीन मैनेज Web Hosting plan मिल रहे हैं वर्डप्रेस के। तो अब ये देखिए, सबसे पहला प्रीमियम प्लान है, दूसरा बिजनेस प्लान और तीसरा क्लाउड, जो कि सुपर फास्ट होता है। प्रीमियम प्लान भी बहुत अच्छा स्पीड देता है, आपको कोई ज़रूरत नहीं है दूसरे प्लान्स पे जाने के लिए, बट आपके पास बजट अगर अच्छा है तो ये प्लान सबसे बेस्ट है। तो शुरुआत करने के लिए आप प्रीमियम से जा सकते हैं। यहाँ पे तीन महीना एडिशनल फ्री दिया जा रहा है आपको, ये देख लीजिए जो भी प्लान आप लेंगे। और यहाँ पे क्या फीचर्स हैं देख लीजिए, हंड्रेड वेबसाइट आप होस्ट कर सकते हैं, यानी फ्यूचर में भी आपको कोई वेबसाइट होस्ट करना है तो आपको होस्टिंग खरीदने की जरूरत नहीं है, इसी में आप होस्ट कर पाएंगे। अप टू हंड्रेड वेबसाइट है, परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड है, hundred G B S S D storage है, यानी एस एस डी मतलब समझ रहे ना, स्पीड काफ़ी बढ़िया रहेगा आपका। और हंड्रेड जी बी तक आप स्टोर कर सकते हैं, हंड्रेड जी बी बहुत ज़्यादा होता है। वीकली बैकअप्स अलाउड है, फ्री डोमेन नेम पे आपको ईमेल मिलेंगे, unlimited free S S L certificates हैं और अनलिमिटेड बैंडविड्थ। ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है देखना कि बैंडविड्थ जो है आपको अनलिमिटेड मिल रहा है कि नहीं, ये काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि साइट रुकेगा नहीं आपका कितना भी ट्रैफिक आएगा तो, जो यहाँ पे दिया जा रहा है। साथ में फ्री डोमेन मिल रहा है भैया आपका, चाहे जो एक्सटेंशन लेना है, dot com, dot in, dot org, dot co, dot in, जो भी लेना है वो आपको फ्री एब्सोल्युटली मिल रहा है। साथ साथ इसमें बहुत सारे और आपको वैल्यू एडेड चीज़ें मिल रही हैं जो कि नीचे दिख रहा है यहाँ पे। तो अगर आप दूसरा प्लान देख रहे हैं यहाँ पे, तो दूसरा प्लान बिजनेस प्लान है, इसमें आपको थोड़ा सा बेहतर स्पीड मिलेगा और ज़्यादा। और देखिए किसी कभी भी आप किसी प्लान पे स्विच कर सकते हैं, ठीक है। इसमें एडिशनल बेनिफिट्स आपको मिल रहा है, फ्री सीडीएन मिल रहा है और यहाँ पे वू कॉमर्स भी आपको बेसिक प्लान मिल रहा है जो कि इसमें नहीं मिलता। अगर आपको ई कॉमर्स वेबसाइट बनाना है तो इस प्लान को आप ऑप्ट कर सकते हैं, बेहतर है। बाकी सभी प्लान के लिए ये तो all in one super plan है क्लाउड होस्टिंग। तो जब आपका वेबसाइट बढ़िया आप अर्निंग करने लगे, बढ़िया चलने लगे, तो आप ज़रूर इस पर स्विच कर जाइएगा। शुरुआत हम प्रीमियम प्लान से करते हैं, तो इस प्लान को हम ऑप्ट करते हैं और इसे ऐड टू कार्ट करेंगे। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि बेहतर और सबसे हाईएस्ट डिस्काउंट के लिए आप 48 मंथ प्लान चूज़ कीजिए। अगर ये लेंगे तो इसी में आपको तीन महीने फ्री मिल रहा है, बाकी और दूसरे प्लान में तीन महीने फ्री नहीं मिलेंगे। तो ये सबसे सस्ता भी पड़ रहा है आपको, लॉन्ग टर्म भी मिल रहा है और बढ़िया मिल रहा है। तो ये देखिए, अब आपकी मर्जी, आपका बजट नहीं है तो आप चौबीस मंथ भी जा सकते हैं, नहीं तो मिनिमम ट्वेल्व मंथ प्लान तो आपको लेना ही चाहिए, तभी आपको सारे फ्री डोमेन वगैरह मिलेंगे, सारे ऑफर्स मिलेंगे। मिनिमम ये तो आपको ऑप्ट करना ही है। इसके बाद आपको कहा जा रहा है कि आप एक अकाउंट hostinger के साथ क्रिएट कर लीजिए। उसके लिए आपको यहाँ पे ईमेल आईडी अपना डालना होगा। जैसे ही आप लॉगिन करेंगे आपको दिखेगा कि आप लॉगिन हो चुके हैं उस ईमेल आईडी से, और आप कंटिन्यू कीजिए। तो यहाँ पे सबसे पहले कुछ डिटेल्स आपको भरने हैं जो कि ज़रूरी है। धर्मेंद्र कुमार अपना नाम भर लीजिए, फ़ोन नंबर यहाँ पे डाल लीजिए, ये ऑप्शनल है, आप देख लीजिए, कोई ज़रूरी नहीं है। बाकी ये सारी चीज़ें ऑप्शनल है। यहाँ पे मैं आपको कहूँगा कि आप मैक्सिमम डिस्काउंट के लिए हमारा coupon code my smart support ज़रूर डालें, M Y S M A R T S U double P O R D. अगर आप अप्लाई करते हैं तो आपको एडिशनल टेन परसेंट डिस्काउंट इंस्टेंट मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए, वाह, तो ये देखिए coupon code my smart support apply होने के बाद आपको ये तीन हज़ार रुपये लगभग पड़ रहा है, जो कि टेन परसेंट आपको डिस्काउंट मिल गया एक्स्ट्रा। लेकिन सबसे कमाल की चीज़ दिखाते हैं, यहाँ पे आप देखना बारह महीने के लिए आपने लिया जब तो तीन हज़ार पड़ा, लेकिन अगर यही आप चार साल के लिए फोर्टी एट मंथ मतलब फोर ईयर्स, फोर्थ के फोर ईयर के लेते हैं तो आपको तीन मंथ एक्स्ट्रा भी मिलता है और साथ में कितना पड़ेगा ये देखिए सेवन थाउजेंड रुपीज़ चार साल के लिए, यानी आपको कितना फ़ायदा हुआ एक साल के लिए तीन हज़ार रुपये और चार साल के लिए सात हज़ार, यानी दुगने से भी ज़्यादा। तो मैं आपको रेकमेंड करूंगा कि अगर आपके पास बजट है तो आप चार साल के लिए नहीं फोर्टी एट मंथ के लिए जाइए ताकि बेहतर डिस्काउंट मिल सके। नॉर्मली ये डिस्काउंट जो है अगर आप रिन्यूअल्स पे जाएंगे तो ये नहीं मिलते हैं, बट ये वन टाइम मिलता है। तो अगर आपके पास लॉन्ग विजन है तो आप, मैं आपके रिक्वेस्ट करूँगा आप फोर्टी एट मंथ जाइए, एक साथ ज़्यादा फ़ायदा होगा। लेकिन नहीं है तो कोई बात नहीं, आप ट्वेल्व मंथ पे आप क्लिक करके आप ट्वेल्व मंथ पे चेकआउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपके पास मल्टीपल पेमेंट ऑप्शंस है, क्रेडिट कार्ड, यूपीआई, पेटीएम या फिर नेट बैंकिंग, जिससे भी आपको करना है कर लीजिए, गूगल पे वगैरह सब है। मैं नेट बैंकिंग से करता हूँ, मेरे पास नेट बैंकिंग है। कंटिन्यू करते हैं वैसे net banking. Razorpay payment gateway है, आपके पास बहुत सारे बैंक्स हैं, जो भी आपको चाहिए उससे आप सेलेक्ट करके आप पेमेंट कर लीजिए यहाँ पे अपना कंप्लीट। और जैसे पेमेंट कंप्लीट होगा आपको अपना डैशबोर्ड मिलेगा। मैं यहाँ पे केनरा बैंक है उससे मैं चेकआउट कर लेता हूँ। ओके ओके गाइस, तो जैसे ही आप चेकआउट करेंगे आप देखेंगे कि एक दूसरा पेज आएगा जिसमें कि आप लॉगिन रहेंगे और आपका नाम लिखा होगा, उसके नीचे जो आपने चीज़ें बाई की होगी वो पैकेज मिल जाएगा। सबसे पहले आ, मैंने बाई किया premium web hosting plan for twelve month, तो वो मिल गया, जो कि पेंडिंग है उसे सेटअप करना है, हम लोग अभी सेटअप करेंगे। लेकिन उससे पहले हम लोग क्या करेंगे कि यहाँ पे आपको जो Domain name मिल रहा है, वेबसाइट का नाम जो मिल रहा है, उसको आपको क्लेम कर रहे हैं, रजिस्ट्रेशन करना है Domain का। Hosting तो आपने बाई कर लिया, तो यहाँ पे हम लोग क्लेम करते हैं Domain. तो क्लेम Domain पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे जो भी आपको Domain name चाहिए। जैसे मुझे चाहिए, मैं एक ब्लॉग बना रहा हूँ टूरिज़्म का, लोकल टूरिज़्म का, जो हमारे पास हमारे डिस्ट्रिक्ट में है। तो हमारे डिस्ट्रिक्ट का नाम है रोहतास, तो मैं रोहतास टूरिज़्म नाम से एक Domain यहाँ पे रजिस्टर करूँगा, जो भी मिला उससे मिलता जुलता। देखिए कोशिश कीजिए कि जो जिस टॉपिक पे जिस निच पे है उसी से मिलता जुलता कीवर्ड होना चाहिए Domain में, तो जल्दी रैंक करता है, ज़्यादा बेहतर होता है। तो ये आप ध्यान रखिएगा। R O H T A S T O U R I S M, ठीक है, रोहतास टूरिज्म मैं चाहूँगा लेना। और एक्सटेंशन डॉट कॉम अगर मिलता है तो ज़्यादा बेहतर होता है। रीज़न ये है कि डायरेक्टली बहुत से लोग होते हैं सीधे डॉट कॉम डॉट कॉम डालते हैं, वेबसाइट का मतलब डॉट कॉम आज ही बहुत से लोग जानते हैं, तो वो एक चीज़ होता है। थोड़ा ऑथोरिटी की बात करें तो ऑथोरिटी भी ठीक ठाक रहती है इसकी। तो हम इसे सर्च करते हैं, चेक एबिलिटी करते हैं, तो ये अवेलेबल है R O H T A S T O U R I S M. देखिए यहाँ पे जो चीज़ आप रजिस्टर करने जा रहे हैं इसको वेरीफाई कर लीजिएगा दो बार कम से कम, क्योंकि इसमें कोई चेंजेस नहीं हो सकता है। क्लेम कर रहे हैं हम, अब हमारे नाम से इसे रजिस्टर कर दिया जाएगा। तो रजिस्ट्रेशन को पूरा करने के लिए आपको यहाँ पे अपना पर्सनल डिटेल डालना होता है, क्योंकि गवर्नमेंट का रूल है कि अगर आप Domain रजिस्टर करें तो उससे रिलेटेड जो आपका एड्रेस या फ़ोन नंबर वगैरह है वो यहाँ पर लिस्टेड होना चाहिए। तो मैं यहाँ पे इंडिया पर्सनल अपने लिए कर रहा हूँ, आप कंपनी के लिए कर रहे हैं तो कंपनी कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टेप, आप अपना कॉन्टैक्ट डिटेल्स डालिए, धर्मेंद्र कुमार मैं डाल दिया, अपना ईमेल आईडी डाल दिया। तो डाल के आपको रजिस्ट्रेशन को फिनिश करना होगा। ये देखिए अब रजिस्टर हो रहा है Domain आपके नाम से, थोड़ा सा समय लगेगा और थोड़े समय बाद रजिस्टर्ड हो जाएगा। And this is done, great news. Rohtas tourism dot com is being secured, आपके नाम हो चुका है। कंटिन्यू कीजिए। तो अब जो ये मेरा पेंडिंग सेटअप है Hosting का, वो हमको अब सेटअप करना है अपने प्रीमियम Web Hosting plan, जो कि बारह महीने का मैंने लिया है। आप जो भी लिए हों यहाँ पे आएगा, उसे आप सेटअप पे क्लिक कीजिएगा। अब यहाँ पे हमें WordPress install करना है, तो यहाँ पे WordPress पर रहने देंगे और सेलेक्ट WordPress. ओके, तो अब यहाँ पे कह रहा है कि आप जो एडमिनिस्ट्रेटर ईमेल होता है WordPress के बैकएंड में लॉगिन के लिए, उसका ईमेल आईडी यही रहेगा मेरा, और पासवर्ड हम क्रिएट कर लेते हैं। ओके, और हम नेक्स्ट करेंगे। अब यहाँ पे कह रहा है कि आप कोई भी एक थीम चूज़ कर लीजिए। आप यहाँ पे मैं एस्ट्रा थीम चूज़ कर लेता हूँ, आप चाहें तो जो भी चूज़ करना चाहते हैं चूज़ कर सकते हैं। रिकमेंड किया जाता है कि अगर आप ब्लॉग बना रहे हैं तो नीट एंड क्लीन, साफ़ सुथरा जितना भी थीम हो उतना अच्छा रखिए, ज़्यादा प्रोफेशनल अच्छा रहता है। ओके, नेक्स्ट करेंगे। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं इस चीज़ को, बाद में आप थीम अपडेट अपडेट कर सकते हैं, आप परचेस किया है तो। तो अब यहाँ पे कह रहा है कि do you want to pre select plugin for your website. Website के लिए कुछ प्लगइन पहले से आप करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे अभी नो कर देते हैं, नो करके आगे बढ़ते हैं, जो ज़रूरत होगी वो हम करेंगे। ठीक है, तो ये हमें कोई भी नहीं चाहिए, यहाँ पे हम स्किप करते हैं इन सभी को। और अब what is your website name, तो हम ये जो भी है आपका यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। ठीक है, तो नेक्स्ट करना होगा, नेक्स्ट कीजिए। इंडिया से हैं आप, सर्वर कहाँ का चाहिए, यहाँ इंडिया से आपके टारगेटेड ऑडियंस है तो इंडिया सेलेक्ट कर लीजिए। और उस पर WordPress अब इंस्टॉलेशन हो रहा है और थोड़ी देर बाद WordPress इंस्टॉल हो जाएगा और इट इज़ डन. तो, तो अब दोस्तों अब देखिए, अब यहाँ पे आपका वेबसाइट बिल्कुल रेडी हो गया है। बेसिक थीम है ये, यहाँ पे आपको सब सेटअप करना होगा तो जाके खूबसूरत दिखेगा। तो अभी फ़िलहाल रखने दीजिए इसे और हम बैकएंड में और चीज़ें चेक कर लेते हैं। तो ये मेन डैशबोर्ड है जहाँ से आपको सब कुछ कंट्रोल करना है। ठीक है, अब नीचे और देख लीजिए क्या क्या चीज़ें हैं, आपका सब कुछ दिख रहा है यहाँ पे। परफॉर्मेंस सिक्योरिटी में आप SSL चेक कर लीजिए कि इंस्टॉल्ड है या नहीं, यानी आ, ये जो वेबसाइट है आपका रोहतास टूरिज्म डॉट कॉम उस पर एक्टिव हो गया। अगर नहीं हुआ तो आपको यहाँ से इंस्टॉल करना पड़ता है। बाय डिफ़ॉल्ट आपको इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप ये जो है इंस्टॉल्ड हो जाता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे हमने टाइप किया R O O H T A S T O U I S मैं चेक करता हूँ, देख लीजिए यहाँ पे ऑलरेडी ये H T T P S आ गया है, यानी ये जो है हमारा साइट जो बिल्कुल सिक्योर्ड है, राइट। तो अब कोई चिंता नहीं करनी है इसके बारे में। बाकी नीचे देख लेते हैं, आपको यहाँ पे फ्री ईमेल्स मिले हुए हैं, आपका Domain है, सब Domain चाहते हैं क्रिएट करना तो यहाँ से कर सकते हैं। बाकी ये सबको कुछ करना नहीं है इधर, everything is okay and fine. अब आइए चलते हैं हम लोग अपने वेबसाइट पे। बैकएंड में जो चीज़ें करनी है, प्लगइन वगैरह इंस्टॉल करना होता है, थीम को कस्टमाइज़ करना था, वहाँ चलते हैं। तो यहाँ से आप लॉग इन लॉग आउट कर सकते हैं, यहाँ कुछ भी अब करने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। तो अब चलिए डायरेक्टली चलते हैं हम लोग अपने वेबसाइट पे, राइट। तो ये है हमारा वेबसाइट और अब ये फ्रंट एंड है, बाय डिफ़ॉल्ट एक पोस्ट लिखा रहता है, आपको इसे डिलीट करना होगा और फिर से क्रिएट करना होगा। तो इसके बैकएंड में लॉगिन करने के लिए यहाँ पे आपको slash W P dash A D M I N type करके इंटर हिट करना होगा। तो यहाँ पे वही ईमेल एड्रेस डालना है जिससे आपका वेबसाइट रजिस्टर्ड है और उसके बाद वही पासवर्ड जो उस समय आपने क्रिएट किया था। तो मैं डालता हूँ और आपको लॉगिन करना होगा। अगर आप फॉरगेट कर, करके हैं तो लॉस्ट पासवर्ड पे जाके आप दोबारा बना सकते हैं। ओके, तो ये देखिए हमारा वर्डप्रेस जो है बिल्कुल तैयार है यहाँ पे। अब इसको आप बंद कर दीजिए और ये बैकएंड हो गया और यहाँ से आप फ्रंट एंड विजिट कर सकते हैं किसी भी समय। ठीक है, तो बैकएंड में हम काम शुरू करते हैं। सबसे पहला चीज़ जो इसमें करना होता है वो ये कि सेटिंग्स में जाइए आप सबसे पहले और साइट टाइटल जो यहाँ पे दिख रहा है ना वो चेंज कीजिए आप कि आप क्या लिखना चाहते हैं। तो डेफिनेटली ये डॉट कॉम लिखा हुआ है, ये नहीं होना चाहिए। यहाँ पे R O H T A S T O U R I S M लिख देंगे। ठीक है, जिस नाम से सर्च किया जाए मेन वेबसाइट को, ये यहाँ पे होना चाहिए। टैगलाइन कुछ भी रख दीजिए, tourism destination of Bihar. Okay, नीचे अब आप बढ़िए और यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, इसे आप सेव कर दीजिए चेंजेस। बाकी चलते हैं राइटिंग में। राइटिंग में ब्लॉग है क्योंकि ये ब्लॉग category रहेगा। डिफ़ॉल्ट पोस्ट फॉर्मेट स्टैंडर्ड रखने रहने दीजिए यहाँ पे और इसमें कुछ नहीं करना है। राइटिंग में चलेंगे और फिर रीडिंग में चलेंगे। रीडिंग में एक पेज में हमें दस पोस्ट रखना है तो दस रखेंगे और यहाँ पे आप हर पो, पोस्ट में फुल टेक्स्ट नहीं दिखे, यहाँ ये सेलेक्ट कर लीजिए ताकि थोड़ा थोड़ा समरी दिखे, उससे क्लिक करने पर रीड मोर आए आगे। डिस्कशन में आप यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। मेन यहाँ पे permalinks जो है ये आपको यहाँ पे कस्टम से हटाकर पोस्ट नेम कर देना है। ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि आपका जो हर पोस्ट हो उसका एक यूआरएल पोस्ट नेम से क्रिएट हो ताकि गूगल या कहीं से भी सर्च इंजन में उसे जल्दी आए और ज़्यादा जल्दी कैच हो, इसलिए ये बहुत ज़रूरी है कि पोस्ट नेम करके सेव कर दीजिएगा इसे permalinks को। बाकी और कुछ यहाँ पे एक्स्ट्रा नहीं करना है। उसके बाद आप चलते हैं सीधे हम यहाँ पे प्लगइन सेक्शन में, जो कि हमारे इस पर इंस्टॉल्ड है। तो hostinger की हमें ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। अब आप इसे आप डीएक्टिवेट करके डिलीट कर दीजिए और आप इसे आप रहने दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे आपको कुछ एडिशनल प्लगइन की आवश्यकता होगी जो हम इंस्टॉल करेंगे काम करने के लिए। तो सबसे पहले यहाँ पे हम सर्च करते हैं। सबसे पहला क्लासिक एडिटर आप सर्च कर लीजिए और इसे इंस्टॉल कीजिए, क्योंकि इसमें आपको ये फ्रीडम देता है कि आप एम एस वर्ड जैसा होता है ना, वर्ड वैसा आप लिख सकते हैं, वैसा फॉर्मेट आ जाएगा ये क्लासिक एडिटर में। बेसिकली अब जो लेटेस्ट वर्जन आ रहा है उसमें इसको रिमूव कर दिया गया है, एडवांस कर दिया गया है। तो ये सबसे बेस्ट है, आप इसे इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लीजिएगा। एक्टिवेट कर लिया मैं। उसके बाद हम जो है SEO के लिए Rank math plugin हम इंस्टॉल करेंगे, वो बेस्ट रहेगा और इसे आप इंस्टॉल कर लीजिए। सबको एक एक करके हम लोग कस्टमाइज़ कर रहे हैं, इसे एक्टिवेट कर लीजिए, राइट। ओके, तो इसे हम सेटअप बाद में करेंगे। सबसे पहले हम जो इम्पोर्टेंट प्लगइन है उसे इंस्टॉल कर लेते हैं। तो ये तीन प्लगइन हो गए। इसके अलावा कुछ और plugins हैं जो आपको ज़रूरत पड़ेंगी। इसके बाद आपको साइट किट बाय गूगल, ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लगइन है जिसे आपको इंस्टॉल करना होगा और इसी प्लगइन से आपको गूगल एडसेंस, एनालिटिक्स वगैरह सब कुछ इंटीग्रेट होगा और आपका सारा डेटा दिखेगा, कितने ट्रैफिक आ रहे हैं, कितनी अर्निंग हो रही है। तो ये मस्ट है, सबसे इंपॉर्टेंट प्लगइन है, इसे इंस्टॉल करके एक्टिवेट कर लीजिए, राइट। बाद में इसे कॉन्फ़िगर कर रहे हैं। अब चलेंगे एक एक करके सभी को कॉन्फ़िगर करेंगे और ये हो गया सेटअप, बाद में करेंगे, इसे रहने देते हैं। सबसे पहले अब हम फ्रंट एंड पे अभी देखेंगे तो हमारे पास कुछ भी नहीं है, ब्लैंक साइट है। पोस्ट जो है यहाँ पे हम इसे डिलीट कर लेंगे और पोस्ट पे क्लिक करके ये जो डेमो पोस्ट है इसे हम बिन में डाल देंगे, मतलब ये शायद डिलीट हो गया। अब आप देखेंगे तो यहाँ पे रिफ्रेश करके तो कुछ भी नहीं आएगा, बिल्कुल ब्लैंक एम्प्टी साइट हो गया रेडी।
अब यहाँ पे हम लोग थोड़ा कस्टमाइजेशन करेंगे। सबसे पहले थीम्स की बात कर दी। अगर आपको लग रहा है कि ये थीम सही है तो आप अपियरेंस में जाइए, आप थीम इसे एक्टिवेट रखिए, नहीं तो अगर आप, आपके पास कोई दूसरा थीम आपने बाई किया है तो आप यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। अपलोड करके उस फाइल को आप इंस्टॉल कर सकते हैं। अदरवाइज़ आप चाहें तो यहाँ पे और बहुत सारे थीम्स हैं, जो भी थीम्स आपको अच्छा लग रहा है उसको आप प्रीव्यू कर सकते हैं कि इंस्टॉल होने के बाद वो कैसा दिखेगा और उसे एक्टिवेट कर सकते हैं, इंस्टॉल कर सकते हैं, राइट। तो इतने सारे हैं। मैं कहूँगा कि हमेशा आप साफ़ सुथरा थीम अगर ब्लॉग बना रहे हैं तो इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि गूगल बहुत ज़्यादा इमेजेस पसंद नहीं करता है और बहुत ज़्यादा वीडियोस पसंद नहीं करता है, बहुत कलरफुल पसंद नहीं करता है, खास करके अगर ब्लॉग की बात करें तो। तो इट्स बेटर, एक्स्ट्रा थीम काफ़ी बेहतर थीम है और अवार्ड विनिंग थीम है। मैं इसी का इस्तेमाल करके आगे बढ़ूंगा। अगर आपका इससे बेहतर हो तो अपलोड कर लीजिए, राइट। जो भी थीम आपका एक्टिवेटेड है उसे आपको कस्टमाइज़ करना होगा और कस्टमाइजेशन में बेसिकली क्या क्या चीज़ें हैं, सब थीम में थोड़ा सा अलग रहता है, तो उस हिसाब से आपको कस्टमाइज़ करना होगा। तो यहाँ पे देखिए बहुत से, सबसे पहले तो आपको यहाँ पे जाना होगा साइट आइडेंटिटी में। आप चाहें तो यहाँ पे साइट का आइकन अपलोड कर सकते हैं। अगर आप logo वगैरह बनाया है तो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। हमारे पास logo अभी बना नहीं है। साइट टाइटल और का सेटिंग्स वगैरह कर सकते हैं। यहाँ से साइट टाइटल मैंने लिखा, आप टैगलाइन लिखा तो आप यहाँ से भी लिख सकते हैं। तो फेविकॉन वगैरह जो है आप यहाँ से अपलोड कर सकते हैं बेसिकली। अब आपको यहाँ पे मेन्यूज़ हैं। मेन्यूज़, मेन्यूज़ से पहले हम होम पेज सेटिंग करेंगे। देखिए सबसे पहले क्या है ना कि अगर आप इसे ब्लॉग की तरह यूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए स्टैटिक पेज है। अगर वेबसाइट की तरह इस्तेमाल करना चाहते हैं, बहुत फतेह की बात बता रहा हूँ आपको, बहुत इंपॉर्टेंट कि अगर इसको वर्डप्रेस को वेबसाइट की तरह इस्तेमाल करना है तो आप यहाँ होम पेज सेटिंग में अगर आप कोई एक स्टैटिक पेज चूज़ कर लेते हैं, कोई भी पेज चूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि होम ही, कोई भी नया पेज ऐड कर सकते हैं, और उसे कि जब साइट खुलेगा तो यही आएगा हमेशा होम पेज ही, ठीक है, जो भी आप सेट कर देंगे। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपका हमेशा लेटेस्ट पोस्ट अगर ब्लॉग के फॉर्मेट में रहे, वर्डप्रेस को ब्लॉग के फॉर्मेट में इस्तेमाल करना है, तो आप एज ए लेटेस्ट पोस्ट यहाँ पे करके पब्लिश कर दीजिए। इससे होगा क्या कि जब भी आप कोई लेटेस्ट पोस्ट अपना लिखेंगे वो आपके होम पेज में सबसे ऊपर आएगा, जो कि रेगुलर ब्लॉग का फॉर्मेट होता है। अब हम लोग चलेंगे मेन्यूज़ को क्रिएट करने और यहाँ पे इसमें दो मेन्यू ऑप्शन है। सबसे पहला अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे मेन्यूज़ दिख रहे हैं आपको यहाँ पे ऑलरेडी, यहाँ से एडिट कर सकते हैं आप। होम तो एडिट नहीं होता है, आप होम को छोड़ दीजिए, बाकी जैसे दूसरा टैब सर्विसेज है तो इसको आपको इसकी जगह पे मान लीजिए नाम लिखना है कुछ भी और, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं लिखता हूँ, मेरा ब्लॉग है टूरिज़्म का, तो आ, मैं मान लीजिए दो category रखता हूँ, एक रखते हैं टूरिस्ट प्लेसेस और एक रखते हैं होटल्स वगैरह, ठीक है, होटल्स एंड रेस्टोरेंट, ताकि जो लोग टूरिस्ट के लिए आ रहे हैं तो वो जाएं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम रखते हैं सबसे पहले tourist places, T O U R I S T P L A C E S, ये मैं एक रख दिया, तो ये देखिए चेंज हो गया यहाँ से। लेकिन इसका यू आर एल हमको डालना होगा तभी यहाँ पे क्लिक करने पे वो जाएगा। तो व्हाट वी विल डू कि हम लोग ये फ्रंट एंड है, अगेन यहाँ पे हम लोग जाएंगे पोस्ट नहीं पेजेस में। यहाँ पे देखिए पेजेस क्रिएट करना होगा। यहाँ पे ऑलरेडी दो बाय डिफ़ॉल्ट कुछ पेजेस हैं, तो एक नया पेज ऐड करेंगे और वो पेज होगा जो इस पे क्लिक करने पे खुलेगा टूरिस्ट प्लेसेस के नाम से। तो यहाँ पे हम लिखेंगे टूरिस्ट प्लेसेस, ठीक है। और ये देखिए ये permalinks जो है वो उसी हिसाब से बन गया, tourism dot com tourist places, ठीक है। व्यू पेज पे क्लिक करेंगे और ये देखिए ये पेज हो गया जो कि खुलेगा टूरिस्ट प्लेसेस पे क्लिक करने पे। तो मैं अभी यहाँ पे इसे पेस्ट कर देंगे यूआरएल पे, ठीक है, टूरिस्ट प्लेसेस टैब पे, और इसे पब्लिश कर देंगे। तो अब इस पर कोई भी क्लिक करेगा जब लाइव वेबसाइट पे तो वो टूरिस्ट प्लेसेस पे ही आ जाएगा। देखिए ये दिखाता हूँ, जैसे मान लीजिए मैं फ्रंट एंड में जा रहा हूँ यहाँ पे अगर, और, और इस टूरिस्ट प्लेसेस में मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए ये पेज आ गया। वैसे ही सभी को जो भी आपको ज़रूरत है उसे आप चेंज कर देंगे यहाँ पे, तो ये चेंज हो गया। सिमिलरली अबाउट तो रहता है सब में। और अगर आपको इन सभी टैब्स के अलावा और दूसरा भी कोई मेन्यू ऐड करना है तो यहाँ पे आप ऐड आइटम पे क्लिक करके आप यहाँ पे ऐड करके ऐड कर सकते हैं। फ़िलहाल मुझे ज़रूरत नहीं है, मैं इसे छोड़ देता हूँ और इसे पब्लिश कर देता हूँ। तो ये बन गया आपका मेन्यू, राइट। अब यहाँ पे हम इस एस्ट्रा थीम को हम, का जो logo है यहाँ पे हम हटाना चाहते हैं तो यहाँ पे चलेंगे हम लोग सबसे पहले, और यहाँ साइट एंड एंटिटी में यहाँ पे हम लोग जो logo एंड साइट सेटिंग है इसमें हम इस logo को रिमूव कर देंगे, राइट, और पब्लिश कर देंगे यहाँ पे, ठीक है। आपका अगर अपना जब logo बन जाएगा तो यहाँ पे आप इसे लगा सकते हैं, राइट, अपलोड करके। तो ये चीज़ है। अब मैं आपको दिखाता हूँ साइट जो है वो रेडी हो गया, इधर मेन्यू बिल्कुल तैयार हो गया है मेरे, अबाउट अस पे अबाउट, और ये देखिए, ठीक है। अब होम पेज हम लोग कस्टमाइज़ करेंगे और पोस्ट जब लिखेंगे तो देखिएगा पोस्ट ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऊपर आएगा, मैं आपको दिखाऊंगा आगे। ओके, तो इतना कुछ करने के बाद हम चलते हैं वापस और प्लगइन सेक्शन में, और plugins जो हमने इंस्टॉल किए थे उनको थोड़ा कॉन्फ़िगर कर लिया जाए। तो सबसे पहले हम Rank math plugin को हम Rank math बाई SEO जो है इसको हम लोग कॉन्फ़िगर करना है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि SEO बहुत ज़रूरी है वेबसाइट के लिए। कनेक्ट करेंगे अपने अकाउंट को और गूगल से आपको कनेक्ट करना है, कंटिन्यू करेंगे और जो भी ईमेल आईडी आपने यूज़ किया है परचेज करने के लिए वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे भी आप करना चाहते हैं वो। मैं कंटिन्यू कर रहा हूँ, आप लॉगिन रहेंगे तो ऑथेंटिकेशन होगा यहाँ पे, और ये कह रहा है कि हम आप इसे ऑथेंटिकेट कीजिए, तो हम इसे एक्टिवेट कर रहे हैं।
Rank math plugin को इस ईमेल आईडी के थ्रू इस वेबसाइट के लिए। अब यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, ईजी, एडवांस्ड और कस्टम। कस्टम प्रो मोड के लिए है, उसके लिए आपको पे करना पड़ेगा Rank math का, आप प्रीमियम वर्जन बाई करना पड़ेगा, तो एडवांस बेस्ट रहेगा। गो विथ एडवांस और स्टार्ट विजार्ड पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपका पर्सनल ब्लॉग है, ये तो मेरा ब्लॉग है। अगर आपका वेबसाइट है तो पर्सनल वेबसाइट सेलेक्ट कर लीजिए। मैंने बता दिया आगे पीछे कि क्या होता है ब्लॉग, क्या होता है वेबसाइट, वेबसाइट का नाम क्या है, और कुछ अल्टरनेट डालना चाहते हैं डालिए, logo वगैरह डाल सकते हैं और सेव एंड कंटिन्यू कीजिए। अब यहाँ पे बोल रहा है कि search console और एनालिटिक्स से कनेक्ट करने के लिए, तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले जाएंगे search console में और गूगल में सर्च करेंगे search console उसी ईमेल आईडी से और स्टार्ट नाउ पे क्लिक करेंगे। ये देखिए प्रॉपर्टी यहाँ पे हम ऐड करेंगे, तो यहाँ पे ऐड प्रॉपर्टी पे जाएंगे और यहाँ पे हम उसी वेबसाइट का नाम डालेंगे। ओके, और कंटिन्यू कीजिए। ये वेरीफाई कर रहा है प्रॉपर्टी और आपका प्रॉपर्टी यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको दो तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, एक पहला मिल रहा है टी एक्स टी के थ्रू या फिर सी नेम के थ्रू, कोई भी कर सकते हैं। टी एक्स टी ज़्यादा ईजी होता है। इसको आपको कॉपी करना है और कह रहा है कि डी एन एस कॉन्फ़िगरेशन में आपको पेस्ट कर देना है। तो इसे हम कॉपी कर लिए और hosting में चलते हैं एक बार फिर से। Hosting वाले में एडवांस में जाएंगे और डी एन एस जोन एडिटर में जाएंगे। यहाँ पे आपको ये देखिए मिल रहा है ना, यहाँ पे ए, यहाँ पे ए के जगह पे हम टी एक्स टी इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पे आप चाहें तो अपना वेबसाइट नाम भी डाल सकते हैं और वैल्यू पे वो जो है पेस्ट कर दीजिएगा और ऐड रिकॉर्ड पे क्लिक कर दीजिए। एडेड हो गया। अब आप इसे verify करने की कोशिश कीजिए और ये ओनरशिप वेरीफाइड, ओके डन। बस इतना कुछ यहाँ पे करना। आगे बढ़ते हैं। ओके, तो ये देखिए ग्रीन हो गया और ये कंसोल जो है ओके हो गया। एनालिटिक्स, अब एनालिटिक्स हम लोगों को यहाँ पे एक्चुअली हमने एनालिटिक्स बनाया नहीं है, इसलिए ऐसा रहने देते हैं अभी, और एडसेंस भी अभी है नहीं, अप्रूव होने के बाद होता है ये चीज़। तो खैर आगे बढ़ते हैं और सेव एंड कंटिन्यू करते हैं। जो मैंडेटरी चीज़ें हैं वो कर लेते हैं। साइट मैप, ये जो है site map save and continue कीजिए, हम लोग सबमिट करेंगे आगे बढ़ के, और ये भी सेव एंड कंटिन्यू कर दीजिए और एडवांस ऑप्शन में चलिए यहाँ पे और सेव एंड कंटिन्यू, यहाँ पे भी ज़्यादा कुछ नहीं करना है, कंटिन्यू सेव एंड कंटिन्यू। और यहाँ पे देखिए article, blog post, blog post है तो ब्लॉग पोस्ट ही कर दीजिए, दोनों पे कर लीजिए, ब्लॉग पोस्ट करके सेव एंड कंटिन्यू कर लीजिएगा और इट्स डन नाउ। अब इसके बाद सबसे इंपॉर्टेंट है google site kit को कॉन्फ़िगर करना, क्योंकि एनालिटिक्स वगैरह कनेक्ट करना है आपको तो यहाँ से होगा। तो सबसे पहले हम इसको आप साइन इन कीजिए और वही वाला ईमेल आईडी जिससे आप साइट बनाए हैं, वही जिससे आपने कनेक्ट किया है Rank math, वही वाला आप इस्तेमाल कीजिए तो ज़्यादा बेहतर है। और अलाउ कीजिए, कंटिन्यू कीजिए, यहाँ पे ये सारा चीज़ सेलेक्ट कर लीजिएगा और उसके बाद कंटिन्यू कर दीजिएगा। Okay, you are now verified Rohtas tourism. Now next पे क्लिक कीजिए और अलाउ कीजिएगा।
राइट, नेक्स्ट कीजिए, search console भी बन जाएगा यहाँ पे और आपका एनालिटिक्स दोनों यहाँ पे बन के तैयार हो गया है। अकाउंट, सेटअप न्यू अकाउंट, मेरा वहाँ पे पहले से था इसलिए आ रहा था। अब एक नया इसके लिए अकाउंट हम कंट्री सेलेक्ट कर लीजिएगा इंडिया, ओके, और क्रिएट अकाउंट, कंटिन्यू, ओके। तो अब हो गया सक्सेसफुली एनालिटिक्स आपका सेटअप हो गया और गूगल कंसोल भी सेटअप हो गया, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट थे। एनालिटिक्स से आपके साइट पे कितने भी ट्रैफिक आ रहा है, कहाँ से आ रहा है, ये सब डायरेक्टली आप यहीं से मेजर कर पाएंगे, ठीक है। ट्रैफिक के बाद क्लिक करेंगे तो वहाँ पे सारा ट्रैफिक के बारे में बताएगा, कंटेंट का, मतलब हर चीज़ यहाँ पे बताएगा। मोनेटाइजेशन और एडसेंस जो है, एडसेंस के अप्रूवल के बाद होता है। तो आपको सबसे पहले तीस पोस्ट लिखने होंगे कम से कम हज़ार हज़ार वर्ड के और यूनिक, तब जाके आपका एक्टिव होगा, ओके एडसेंस। तो गाइज अब साइट किट के माध्यम से हमने search console और एनालिटिक्स दोनों कॉन्फ़िगर कर लिया और वर्किंग है। Rank math भी हमने कर ही लिया, no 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 no, but कुछ सेटिंग्स यहाँ पे जनरल सेटिंग्स हम लोग करना है, ये चेक कर लेते हैं हम लोग थोड़ा सा। यहाँ पे आपको टाइटल्स और मेटा में जाइए और यहाँ पे आप थोड़ा सा देख लीजिए एक बार। इसमें आपको कुछ चीज़ें ध्यान देनी होती है। आप कंपनी है, पर्सन है, उस हिसाब से। और यहाँ पे सोशल मीडिया आप अपना यूआरएल डाल सकते हैं चाहे तो सोशल मीडिया का। होम पेज में, हाँ ये देखिए, ये बहुत ज़रूरी है दोस्तों कि इसे ऑन करना ताकि आपका इंडेक्सिंग हो जाए होम पेज पे जितने भी चीज़ें रहें उन सबको। और राइट, उसके बाद आपका इसे सेव कर दीजिएगा यहाँ पे, एक बार में ही सेव कर लीजिए, ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। होम पेज का सेटिंग कर दिया हमने, पोस्ट में, पोस्ट में भी ओके, ठीक है, पोस्ट में तो ठीक है, पेजेस में, पेजेस में ठीक है, ब्लॉग पेस्ट इसको ऑन कर लीजिएगा पेजेस को, राइट, सेव कीजिएगा। पेजेस के बाद आप अटैचमेंट्स की ज़रूरत नहीं, कैटेगरीज को भी आप ऑन कर लीजिएगा, रोबोटिक, हाँ आप कैटेगरी से याद है मुझे, कैटेगरी यहाँ पे क्रिएट करना है, that's it, यहाँ पे और कुछ नहीं करना है। जैसे मेरा वेबसाइट है तो इसमें हम कैटेगरी, जैसे कि ये वेबसाइट है तो इसमें हम टूरिज़्म के बारे में पोस्ट लिखेंगे तो टूरिस्ट प्लेसेस के बारे में, तो कुछ प्लेसेस जैसे मान लीजिए वाटरफॉल है हमारे, कुछ टेम्पल्स हैं और कुछ पिकनिक स्पॉट हैं, तो तीन हम यहाँ पे जो है कैटेगरी क्रिएट कर लेंगे। तो सबसे पहले कैटेगरी का नाम एक बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ रहता है, तो इसे हम चेंज कर लेते हैं, वाटरफॉल कर लेते हैं पहला कैटेगरी।
तो ये उस टाइप का हो गया। इसके बाद इसे हम सेव कर अपडेट कर देंगे, अपडेट कर दिए। अब इसके बाद और कैटेगरीज पे जाएंगे और और category क्रिएट कर देंगे। जैसे मान लीजिए टेम्पल, तो टेम्पल्स कर देते हैं। यहाँ पे भी स्लग में भी T E M P L E S, और इसमें भी लिख देंगे temple tourist places, add new category, ठीक है। तो वाटरफॉल टेम्पल आप चाहें तो और तीसरी category भी इसी तरीके से रख सकते हैं, और जब भी आप पोस्ट लिखेंगे तो उसमें से चूज़ कर सकते हैं। तो एक तीसरा category मैं कर ही देता हूँ, पिकनिक स्पॉट। आप जो मर्जी वो स्लग में लिख सकते हैं, नीचे लिख सकते हैं आप डिस्क्रिप्शन में। अब हमने category भी क्रिएट किया, अब हम लोग रेडी हैं पोस्ट लिखने के लिए, ठीक है। तो पोस्ट में चलते हैं। यहाँ पे पोस्ट में अभी कोई भी पोस्ट नहीं है, तो सबसे पहले आपको एक नया पोस्ट ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करना होगा। और ये देखिए टाइटल यहाँ पे लिखना होगा, यहाँ पे बिल्कुल आपका जो भी कंटेंट है वो लिखना होगा, और ध्यान रखें बिल्कुल यूनिक कंटेंट है। तो हमें, मेरे पास मान लीजिए पहला एक हमारा डेस्टिनेशन है मांझर कुंड, ठीक है, जो कि एक वाटरफॉल है, तो उसके बारे में लिखना है। तो यहाँ पे हम टाइटल लिख देते हैं ऑफ, राइट। आप चाहे तो हिंदी में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लिख सकते हैं। अब इस तरीके से आपको पोस्ट लिख देना है, और ध्यान रखिए जो भी आपका मेन कीवर्ड है, जैसे वाटरफॉल कीवर्ड है हमको, तो इसमें कम से कम तीन बार रहे तो ज़्यादा बेहतर है। एक पोस्ट के अंदर हज़ार वर्ड का है तो तीन मिनिमम रहे तो ज़्यादा बेहतर रहे। इसके साथ साथ आप इसमें इमेजेस भी इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए मैं यहाँ पे इमेज इंसर्ट करना चाहता हूँ, तो आप <clears throat> ऐड मीडिया पर क्लिक करेंगे और अपलोड फाइल पे इंसर्ट इनटू पोस्ट पे क्लिक कर देंगे। और ये देखिए आप इसको कहाँ रखना है, साइड में रखना है, बीच में रखना है, जैसे रखना है आपको वैसे कर सकते हैं। इवन आप इसको स्ट्रेच भी कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी से, आपको जैसे करना है। बीच में रख के आप स्ट्रेच करना चाहते हैं तो बीच में रख के कर सकते हैं। लो क्वालिटी थोड़ा इमेज हो गया, और उसके बाद इस तरीके से आप यहाँ पे इसे पोस्ट कर सकते हैं। अभी किस category में आ रहा है वो भी देख लीजिएगा आप। और जैसे कि मैंने category वाटरफॉल है तो वाटरफॉल हम चेक करेंगे, टैग यहाँ पे डाल दीजिए कि ये वाटरफॉल है, ऐड कर सकते हैं। ओके, दो मैंने कर दिया, आप भी कर सकते हैं इसी तरीके से। तो ये S E O score twenty है, इस कीवर्ड्स का तब तक आपको डालना है और कंटेंट तब तक लिखना है जब तक ये एटी परसेंट से ऊपर हो जाए, तभी ज़्यादा बेहतर माना जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पे पब्लिश कर सकते हैं पोस्ट को, और जैसे ही पब्लिश करेंगे आप देखिए ये पोस्ट यहाँ पे आ जाएगा, राइट। ऐसे तो इस तरीके से ये पोस्ट आपका दिखने लगेगा दोस्तों। देखिए देखिए वेबसाइट हमेशा सिंपल रखना चाहिए और हज़ार वर्ड से कम का पोस्ट मत लिखिएगा, उससे ज़्यादा ही लिखिएगा, राइट। और दोस्तों इसी तरीके से आपको लगभग तीस पोस्ट लिख देने हैं, तीस पोस्ट लिख दीजिए हज़ार हज़ार वर्ड के यूनिक, और उसके बाद एडसेंस के लिए अप्लाई कर दीजिएगा। अप्रूवल होने के बाद आपको ऐड कोड site kit में जाके लगा देने होंगे, that's it. दोस्तों I think कि अब सब कुछ हो चुका है, और देखिए मैं यहाँ पे देख लेता हूँ, search console में यहाँ पे साइट मैप तो यहाँ पे ऐड करना होगा। तो यहाँ पे हम Rank मैप्स में चलते हैं और यहाँ पे अगर आप देखेंगे साइट मैप में तो ये चीज़ कर लीजिए आप, थोड़ा सा ऐसे चेक कर लेते हैं साइट मैप को थोड़ा सा। तो साइट मैप इज़ ओके और यहाँ पे लेके और यहाँ से हम इसमें हम आ, क्या है आगे site map index dot X M L इसे आगे पेस्ट कर देते हैं और टेस्ट कर लेते हैं, पेस्ट और सबमिट कर देते हैं। एक्चुअली ये ऑलरेडी सबमिटेड है और आज ही सबमिट हो चुका है। तो दैट्स इट, अब कोई भी दिक्कत नहीं है, एवरीथिंग इज़ now done, सब कुछ हो गया है। बस आपको कंटेंट लिखना है, एडसेंस का अप्रूवल लेना और ऐड कोड लगा के पैसे कमाना है। तो इसी तरीके से आप वेबसाइट अपना तैयार कीजिए दोस्तों। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा।
Wow, what a professional looking website. तो गाइस देखा आपने, हमने कितनी आसानी से आपको समझाते समझाते स्टेप बाय स्टेप बिना कोडिंग के एक प्रोफेशनल लुकिंग wordpress blog बना दिया। बस इस पर लिखना है, पोस्ट लिखिए, यूनिक आर्टिकल लिखिए और जैसे ही 30-40 आर्टिकल हो जाएंगे तो आप एडसेंस के लिए अप्लाई कर दीजिएगा, ईजिली अप्रूव हो जाएगा दोस्तों। और अगर कंटेंट यूनिक है तो बहुत आसानी से अप्रूव होगा। तो हम आशा करते हैं कि अब आपको सब कुछ समझ में आ गया। अगर नहीं आया तो आप कमेंट में लिखिए, मैं आपको हेल्प करूंगा थ्रू आउट द प्रोसेस. और अब आप अपनी जर्नी की शुरुआत कीजिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से आप होस्टिंग डोमेन रजिस्टर करके अपना wordpress blog शुरुआत कीजिए। Thank you so much for watching the video. Bye bye.